पहले तो एफआईआर ही नहीं हो रही थी और अब दिल्ली पुलिस ने बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ सीधा एक नहीं, दो एफआईआर दर्ज कर ली है दोस्तों। जी हाँ, एक एफआईआर पॉक्सो एक्ट के तहत दर्ज की गई है और बाकी की एफआईआर जो बाकी की छह महिलाएँ हैं, उनकी शिकायत पर दर्ज की गई है। ये चमत्कार तब हुआ जब सुप्रीम कोर्ट ने इससे पहले दिल्ली पुलिस को नोटिस भेजकर जवाब मांगा था। ये बात आपकी जानकारी में होगी। हालाँकि दिल्ली पुलिस ने कहा था कि पहले जाँच करेंगे, मगर अब एफआईआर दर्ज कर ली है दोस्तों। पॉक्सो एक्ट के तहत बृजभूषण के खिलाफ मामला दर्ज क्यों किया गया, ये जरूरी सवाल है और इस सवाल का जवाब इस खबर में हम आपको देंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. महिला पहलवान खिलाड़ियों की शिकायत आखिरकार रंग तो लाई है, लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है दोस्तों कि महिलाओं के हित में बड़ी-बड़ी डींगे हाँकने वाले खामोश रहे। जब सुप्रीम कोर्ट ने चाबुक चलाया तब जाकर कुंभकर्ण की नींद से जागे हैं और बोला है कि हाँ, एफआईआर तो करनी पड़ेगी। अब बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई है, एक नहीं दो एफआईआर। दिल्ली के कनॉट प्लेस थाने में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है, ऐसा बताया जा रहा है। इनमें से एक एफआईआर पॉक्सो एक्ट के तहत हुई है, क्योंकि जिन सात महिला पहलवान खिलाड़ियों ने बृजभूषण के खिलाफ मोर्चा खोला है उनमें से एक नाबालिग है, इसीलिए नाबालिग के साथ यौन शोषण के आरोप के चलते बृजभूषण के खिलाफ दूसरी एफआईआर दर्ज की गई है। 25 अप्रैल को दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दो दिन के अंदर अंदर जवाब मांगा था। दोस्तों, पहले दिल्ली पुलिस प्राथमिक जांच का राग अलाप रही थी, कह रही थी कि हमें प्राथमिक जांच तो करनी पड़ेगी, उसके बाद ही हम एफआईआर दर्ज कर सकते हैं। उसके बाद ही आ, होता यह है कि दिल्ली पुलिस खुद कोर्ट में ये कहती है, खुद कोर्ट में ये बताती है कि वो आरोपी भाजपा सांसद पर मुकदमा करने के लिए तैयार है। अब बताया ये जा रहा है सात महिला पहलवान खिलाड़ियों की इस एफआईआर पर जांच के लिए सात महिला अधिकारियों की टीम बना दी गई है। ये महिला अधिकारी एक एसीपी को रिपोर्ट करेगी और जो एसीपी है वो डीसीपी, डीसीपी को रिपोर्ट करेंगे। बताया ये भी जा रहा है कि 10 इंस्पेक्टर्स को थाने में बुलाया गया था जिस पर, जिस वक्त एफआईआर जो है बृजभूषण के खिलाफ हुई है। 10 इंस्पेक्टर्स को थाने में बुलाकर एफआईआर दर्ज की गई। पीड़ितों के बयान दर्ज होंगे, उन्हीं बयानों के आधार पर दिल्ली पुलिस सबूत जुटाएगी, ये भी बताया जा रहा है। अब देखिए दोस्तों, बेशक दिल्ली पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली हो, दर्ज कर ली है एफआईआर, काफी दबाव पड़ा तब जाकर अब एफआईआर जो है वो दर्ज हो चुकी है। मगर जंतर मंतर पर धरने पर बैठे खिलाड़ियों का कहना है कि हम तब तक धरना देंगे जब तक बृजभूषण जेल की सलाखों के पीछे नहीं जाता। हमें तो उसकी गिरफ्तारी चाहिए, क्योंकि एफआईआर को तो वो निकल जाएगा, एफआईआर को खत्म करवाना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, एफआईआर को तो वो फांक जाता है। इतना ही नहीं, देश के प्रधानमंत्री से उनके मन की बात सुनने की अपील करने वाले खिलाड़ियों ने भी पीएम मोदी से एक अनुरोध किया है दोस्तों। उन्होंने कहा है कि बृजभूषण को सभी पदों से बर्खास्त किया जाए, क्योंकि जो जांच अब होने वाली है, इन्वेस्टिगेशन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जिसको मंजूरी दी गई है, उसको वो प्रभावित कर सकता है, इसीलिए उसको जल्द से जल्द सभी पदों से बर्खास्त किया जाना चाहिए। बजरंग पुनिया रेसलर हैं, दिग्गज पहलवान खिलाड़ी हैं, देश के लिए बहुत उम्दा लड़े हैं और जीत कर भी आए हैं, कई मेडल्स अपने नाम उन्होंने किए हैं। बजरंग पुनिया इन महिला खिलाड़ियों के साथ धरने पर शुरू से बैठे हुए हैं। जब पहले ये धरना शुरू हुआ था तब भी, और अभी जब दोबारा शुरू हुआ है तब भी। तो बजरंग पुनिया ने ये कहा है कि हमें दिल्ली पुलिस पर भरोसा नहीं है। अब देखते हैं पुलिस क्या करती है। बजरंग पुनिया ने क्यों कहा है दोस्तों, ये सवाल जो उन्होंने उठाया कि हमें दिल्ली पुलिस पर भरोसा नहीं है, बहुत अहम है। इसका एक कारण भी है। देखिए, न्यूज़ 24 ने बजरंग पुनिया का एक वीडियो ट्वीट किया है जिसमें वो बता रहे हैं, बजरंग पुनिया बताते हुए नजर आ रहे हैं कि जंतर मंतर पर जिस जगह पहलवान आंदोलन कर रहे हैं उस जगह की बिजली पानी को काट दिया गया है। इतना ही नहीं, जो गद्दे पहलवानों ने मंगवाए थे उन्हें दिल्ली पुलिस ने अंदर तक नहीं आने दिया। ये कहकर अंदर आने नहीं दिया कि धरना करना है ना तुमको तो सड़क पर सो जाओ। ये बयान है दिल्ली पुलिस का, हम नहीं कह रहे हैं, बजरंग पुनिया ने बताया है। तो बजरंग पुनिया का कहना है कि पहले तो दिल्ली पुलिस इस तरह का बर्ताव नहीं कर रही थी, अचानक से ऐसा बर्ताव कैसे कर रही है? तो इसका क्या मतलब निकाला जाए? क्या सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली पुलिस को एफआईआर करने के लिए झुकना पड़ा सिर्फ इसलिए ये बर्ताव बदला है, या फिर बीजेपी सांसद के खिलाफ देश के पहलवान लड़ रहे हैं और दिल्ली पुलिस को जवाब देना पड़ रहा है, इसीलिए दिल्ली पुलिस ने रंग बदला है? क्या माना जाना चाहिए, ये सवाल है। बजरंग पुनिया का कहना है कि अगर इन लड़कियों की जगह आपके घर की लड़कियां होती जिन्होंने ऐसे आरोप लगाए होते, तो क्या तब भी आप लोग इसी तरीके का सलूक करते हमारे साथ? तो खिलाड़ी बेहद गुस्से में है और यही कारण है वो सीधा कह रहे हैं, मुंह पर कह रहे हैं कि ना, हमें दिल्ली पुलिस पर बिल्कुल भरोसा नहीं है। अब आगे इस मामले की जांच बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी दोस्तों, इस बात पर नजरें फिलहाल टिकी है, क्योंकि जो लिस्ट पहलवानों ने जंतर मंतर पर टांगी थी उसमें बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ कुल 38 मामले दर्ज बताए जा रहे हैं। गैंगस्टर एक्ट से लेकर आर्म्स एक्ट, हत्या का प्रयास, ऐसे गंभीर आरोप हैं सांसद साहब पर। बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ ये सभी आरोप हैं। तो आखिर बृजभूषण शरण सिंह अब जेल कब जाएंगे, इंतजार तो इसी बात का किया जा रहा है। और सिर्फ और सिर्फ एक वर्ग नहीं कर रहा है, बल्कि पहलवान खिलाड़ी कर रहे हैं, वो हर शख्स कर रहा है जो कि इन यौन उत्पीड़न के आरोपों को सही मानता है और बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ है, बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी चाहता है। दोस्तों बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।